दोस्तों ओम नमः शिवाय। दोस्तों रोजाना अपना Rashifal देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन की बेल को दबा करके सेलेक्ट ऑल कर लें। Dhanu rashi वालों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 23 November 2023 दिन गुरुवार के आपकी राशि के दैनिक Rashifal के बारे में कि आपकी राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है, किन किन चीजों से आज आपको सावधान रहना होगा, किन किन चीजों से आज आपको फायदा होगा, आपकी आज LOVE लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा, और साथ ही साथ आज आपका भाग्यशाली अंक क्या रहेगा, भाग्यशाली रंग क्या रहेगा, आज आपके लिए कौन कौन से उपाय लाभकारी साबित होंगे, और साथ ही साथ आज आपके भाग्य का आपको कितना प्रतिशत साथ मिलेगा, और साथ ही साथ आज आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, इन सभी की महत्वपूर्ण और सटीक जानकारी इस वीडियो के माध्यम से हम आपको देने वाले हैं। इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपकी राशि वालों के लिए आज का दिन। दोस्तों आज आपका कोई बड़ा सपना साकार होने वाला है, इसलिए अपने कार्य पर आज आप पूरी तरह ध्यान केंद्रित रखें। कहीं पूंजी निवेश करना फायदेमंद साबित होगा। विद्यार्थियों को प्रतियोगिता संबंधी परीक्षाओं में उचित परिणाम आज हासिल होंगे। साथ ही साथ कभी-कभी आलस की वजह से आपको अपने कार्यों में रुकावटें देखने को मिल सकती हैं। ध्यान रखें कि थोड़ी सी लापरवाही आपको आपके लक्ष्य से भटका देगी। किसी प्रकार की दुविधा की स्थिति में किसी अनुभवी व्यक्ति की सलाह आपके लिए फायदेमंद रहेगी। साथ ही साथ इस समय ग्रह गोचर आपके लिए कोई शुभ अवसर लेकर आ रहा है, इनका भरपूर उपयोग करना आपकी योग्यता पर निर्भर करता है। सभी काम आज आसानी से संपन्न होने से मन में प्रसन्नता और ताजगी बनी रहेगी। साथ ही साथ ध्यान रखें, कई बार कठोर वाणी से अक्सर कुछ लोगों में नाराजगी उत्पन्न हो जाती है, इसलिए अपनी बोलचाल का लहजा थोड़ा नरम रखें। काम की अधिकता का प्रभाव आपके स्वास्थ्य पर भी आज पड़ सकता है, इसलिए आराम भी लेते रहें। साथ ही साथ अचानक से ही कोई अधिक समस्या हल होने से अपने आप को आज आप तनाव मुक्त महसूस भी कर सकते हैं।
इस समय ग्रह स्थिति आपके व्यक्तित्व को प्रभावशाली बना रही है। घर तथा समाज में आपको अपनी योग्यता द्वारा मान सम्मान प्राप्त होगा। साथ ही साथ आपको बता दें, किसी अनजान व्यक्ति के साथ धन का लेन देन करते समय बहुत ही आज आपको सावधानी बरतनी होगी, क्योंकि आप किसी प्रकार की धोखाधड़ी का भी शिकार हो सकते हैं। अति आत्मविश्वास भी आपके नुकसान का कारण बन सकता है। साथ ही साथ आपको बता दें, धार्मिक व आध्यात्मिक क्षेत्र में आपका विशेष आज रुझान रहेगा। इनकी वजह से आपकी सोच अधिक सकारात्मक और संतुलित हो रही है। ग्रह गोचर आपके पक्ष में है। सभी कार्यों को योजनाबद्ध तरीके से संपन्न करें। साथ ही साथ आपको बता दें, ईगो और अति आत्मविश्वास की भावना आपकी मुख्य कमजोरी है। इस पर काबू बनाकर रखें, क्योंकि इस वजह से कुछ लोगों के साथ आज संबंध आपके खराब भी हो सकते हैं। फोन और मित्रों के साथ अपना समय बिल्कुल भी व्यर्थ ना करें। समय का आप सदुपयोग करें। साथ ही साथ प्रॉपर्टी से संबंधित रुके हुए सरकारी काम आज पूरे हो सकते हैं, इसलिए अपना पूरा ध्यान इन पर केंद्रित रखें। पैसे संबंधी निवेश करने के लिए आज का दिन आपके लिए बहुत ही उत्तम है। दोस्तों साथ ही साथ बात करें आज आपका व्यवसाय करियर कैसा रहेगा, तो दोस्तों आपको बता दें, पिछले कुछ दिनों से जिन बिजनेस पार्टियों से अच्छी बातचीत चल रही थी, आज उनके बेहतर परिणाम आपके सामने आने वाले हैं। महत्वपूर्ण उपलब्धियां आज आपको प्राप्त होंगी। नौकरी पेशा व्यक्तियों का कोई टारगेट आज पूरा होने से उनको सुकून मिलेगा। साथ ही साथ व्यवसायिक स्थल पर आपका प्रभुत्व बना रहेगा। कर्मचारियों का अपने कार्य के प्रति पूरी तरह समर्पण रहेगा, जिसकी वजह से काम समय पर आज आपके पूरे होते जाएंगे। साथ ही साथ नौकरी पेशा व्यक्तियों को बदलाव संबंधी कुछ अवसर भी आज प्राप्त हो सकते हैं। साथ ही साथ आपको बता दें, प्रॉपर्टी के व्यवसाय से जुड़े लोगों की आज कोई बड़ी डील होने की संभावना है। भाग्य उनके पक्ष में है आज। साथ ही पब्लिक डीलिंग में भी उनको मुनाफा होगा। नौकरी पेशा व्यक्तियों को कोई ऑफिशियल यात्रा भी करनी पड़ सकती है। साथ ही साथ आपको बता दें, मीडिया तथा मार्केटिंग संबंधी व्यवसाय से जुड़े लोग आज कुछ बेहतरीन उपलब्धियां प्राप्त कर सकते हैं, इसलिए अपने संपर्क सूत्रों के साथ ज्यादा से ज्यादा समय व्यतीत करें। साथ ही साथ आपको बता दें, आज आपके उच्च अधिकारियों के साथ अच्छे संबंध आपको कोई सरकारी टेंडर या फिर सरकारी संस्थाओं से संबंधित कोई बड़ा ऑर्डर भी दिलवा सकते हैं। साथ ही साथ नई नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को आज नौकरी प्राप्ति के भी योग रहेंगे, जिससे उनको काफी खुशी का अनुभव होगा। करियर संबंधित आज का दिन आपके लिए अत्यंत लाभकारी और बहुत ही अच्छा दिन साबित होगा। दोस्तों अब बात करें आज आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, तो दोस्तों आपको बता दें पति पत्नी के आपस में मधुर संबंध रहेंगे। व्यस्तता के बावजूद परिवार के लिए समय निकालना घर के वातावरण को और खुशनुमा बनाएगा। साथ ही साथ परिवार के साथ मनोरंजन व शॉपिंग में समय व्यतीत होगा, इससे घर में खुशी का माहौल व्याप्त रहेगा। साथ ही साथ आज अविवाहित लोगों के लिए कोई अच्छा रिश्ता भी आने की उम्मीद है। जीवन साथी का स्वास्थ्य कुछ आज नरम रह सकता है। साथ ही साथ आपको बता दें पति पत्नी के संबंध सामान्य रहेंगे। साथ ही साथ प्रेम संबंधों में कुछ गलत फहमियां भी उत्पन्न हो सकती हैं। कुछ ऐसा करें कि आपके बीच कुछ भी गलत फहमियां उत्पन्न ना हो। साथ ही साथ आपको बता दें किसी नजदीकी रिश्तेदार की तरफ से शुभ सूचना मिलने से घर में खुशियां रहेंगी तथा आपसी रिश्ते और अधिक मजबूत होंगे। लव लाइफ के नजरिए से देखा जाए तो आज का दिन आपके लिए अच्छा दिन साबित होगा। अब दोस्तों बात करें आज आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, तो दोस्तों आपको बता दें आज किसी समय आपको थकान और कमजोरी महसूस हो सकती है। खांसी, जुकाम जैसी दिक्कतें भी महसूस हो सकती हैं। आयुर्वेदिक चीजों का आप अधिक से अधिक सेवन करें। और साथ ही साथ आपको बता दें वाहन से या फिर गिरने से चोट लगने की भी आज संभावना है, थोड़ी सावधानी बरतें, सावधान रहें। दोस्तों साथ ही साथ आज आपके लिए भाग्यशाली अंक रहेगा तीन और भाग्यशाली रंग रहेगा सफेद और पीला। दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए उपाय कौन-कौन से लाभकारी साबित होंगे। तो दोस्तों आपको बता दें आज आप गाय को सफेद मिष्टान खिलाएं, ऐसा करने से आपको लाभ मिलेगा। और साथ ही साथ आप आज अपनी श्रद्धा सामर्थ्य के अनुसार अन्न, धन, वस्त्र, चटाई, चारपाई, पेठे की मिठाई, मुंह देखने का शीशा आदि इनमें से कोई भी सामग्री अपनी श्रद्धा सामर्थ्य के अनुसार गरीबों को, जरूरतमंदों को दान करें। ऐसा करने से पारिवारिक जीवन अच्छा रहेगा और आपको लाभ मिलेगा। जय दोस्तों अब बात करें आज आपको आपके भाग्य का कितना प्रतिशत साथ मिलेगा। आज आपको आपके भाग्य का पूरे 89% साथ मिलेगा। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ।